दो हज़ार तेरह में रिलीज हुई फिल्म Gravity, क्यों इस फिल्म को साइंस फिक्शन फिल्मों में सबसे बेहतरीन कहा जाता है? ऐसी क्या खास बात है इस फिल्म में जो इसको दस में से पूरे सात ऑस्कर अवार्ड मिले हैं? चलिए जानते हैं आज की हमारी इस वीडियो में। फिल्म की शुरुआत में हम देखते हैं कि नासा के एक स्पेस मिशन में कुछ एस्ट्रोनॉट स्पेस शटल एक्सप्लोरर से अंतरिक्ष में पहुंचते हैं। स्पेस शटल एक अंतरिक्ष यान होता है जिसे फिर से इस्तेमाल किया जा सकता है। इसकी मदद से पृथ्वी से अंतरिक्ष में इंसानों को या उपकरणों को ले जाया जाता है। स्पेस शटल की मदद से ही बहुत सारे आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स को पृथ्वी के बाहरी ऑर्बिट में भेजा जाता है। ये एस्ट्रोनॉट्स अंतरिक्ष में नासा के एक mission S T S one five seven के लिए आए हैं, जिसका काम है हबल स्पेस टेलीस्कोप में नए तरीके का स्कैनिंग डिवाइस लगाना और टेलीस्कोप के हार्डवेयर को अपग्रेड करना। हबल स्पेस टेलीस्कोप अंतरिक्ष में दुनिया का पहला और एकमात्र टेलीस्कोप है। इस मिशन पर उनके कमांडर मैट कोवास्की हैं। वो बहुत अनुभवी एस्ट्रोनॉट हैं और उनकी मदद के लिए एक साइंटिफिक इंजीनियर है जिनका नाम है रेयान स्टोन, और यही हमारी फिल्म की आज मुख्य किरदार है। रेयान यहाँ पर स्पेस टेलीस्कोप में कुछ पार्ट्स को इंस्टॉल करने आई है। रेयान का ये पहला मिशन है जिसमें वो अंतरिक्ष में आकर काम कर रही है, इसीलिए उसे काम करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि उसने अपनी पूरी जिंदगी जमीन पर ही काम किया है और आज यहाँ अंतरिक्ष में जहाँ पर कोई Gravity नहीं है, उसे हवा में उड़ते हुए काम करना पड़ रहा है, जो कि बहुत मुश्किल है। लेकिन मैट उसकी मदद करता है। ये सब लोग इस मिशन पे पिछले सात दिनों से हैं और आज इनके मिशन का आखिरी दिन है। इन सब का कमांडर मैट बहुत मजाकिया इंसान है। वो अपनी जिंदगी में हुए बहुत सारे मजेदार किस्से सुनाते रहते हैं। इसी तरह वे लोग बातें करते हुए काम करते हैं। फिर मैट रियान से पूछते हैं, अंतरिक्ष में सबसे खूबसूरत चीज क्या है? रियान कहती है, यहाँ की शांति, जो शांति हमें पृथ्वी पे कभी नहीं मिल सकती। फिर जब वो लोग अपना काम पूरा करने ही वाले थे तो उन्हें अपने मिशन कंट्रोलर से सूचना मिलती है कि एक सैटेलाइट को मिसाइल से उड़ा दिया गया है और उस सैटेलाइट के टुकड़े अंतरिक्ष में फैल गए हैं, जो कि रॉकेट की रफ्तार से उन लोगों की तरफ आ रहे हैं। इसीलिए उन्हें अपने मिशन को यहीं पर रोकने और फास्ट स्पेसशिप में बैठकर वापस पृथ्वी पर आने के लिए कहा जाता है। जिस सैटेलाइट को मिसाइल से उड़ाया गया था वो सैटेलाइट रशिया की थी। ये सैटेलाइट्स कुछ खास कामों के लिए इस्तेमाल की जाती है और काम पूरा होने के बाद रशियन इन सैटेलाइट्स को नष्ट कर देते हैं ताकि इन सैटेलाइट से कोई और किसी भी तरह की जानकारी चुरा ना सके। सैटेलाइट को ऐसे नष्ट करने की वजह से उसका मलबा पूरे अंतरिक्ष में फैल गया और आसपास की सभी सैटेलाइट को भी बहुत नुकसान हुआ, जिसकी वजह से मैट और रेयान का पृथ्वी से संपर्क टूट गया, क्योंकि उस मलबे से बहुत सारी कम्युनिकेशन सैटेलाइट भी खराब हो गई थी। ये सब देखकर वो लोग अपने मिशन को वहीं पर रोक देते हैं और अपने अंतरिक्ष यान में जाने लगते हैं। लेकिन तभी टूटे हुए सैटेलाइट के कुछ टुकड़े बहुत तेजी से उनके अंतरिक्ष यान से आकर टकराते हैं, जिसकी वजह से उनके अंतरिक्ष यान को बहुत नुकसान पहुंचता है। कुछ टुकड़े आकर पैनल से टकराते हैं, जिस पैनल से रियान की रस्सी बंधी हुई है।
और उस पैनल के साथ ही रियान भी अंतरिक्ष में अपने साथियों से दूर जाने लगती है और उस पैनल के साथ साथ रियान भी अंतरिक्ष में अपने साथियों से दूर जाने लगती है। अगर रियान को अपने साथियों के पास ही रहना है तो उसे अपनी रस्सी को पैनल से खोलना होगा, वरना वो पैनल के साथ ही अंतरिक्ष में कहीं खो जाएगी। इसके बाद रियान ने तुरंत खुद को पैनल से अलग कर लिया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी क्योंकि वो अपने अंतरिक्ष यान से काफी दूर आ चुकी है। रियान काफी डरी हुई होती है और तेजी से सांसें लेने लगती है क्योंकि वो अंतरिक्ष में अकेली रह गई है। तेज सांसें लेने की वजह से उसके ऑक्सीजन सिलेंडर में बहुत कम ऑक्सीजन रह जाती है। अकेले अंतरिक्ष में तैरते हुए वो सोचने लगती है कि वो अपने साथियों से बहुत दूर आ गई है और अब कभी वापस नहीं जा पाएगी, वो यहीं अंतरिक्ष में ही मर जाएगी। लेकिन तभी अचानक से उसे कमांडर मैट की आवाज़ सुनाई देती है उसके स्पेस सूट में लगे हुए कम्युनिकेशन डिवाइस से। मैट रियान से पूछता है, तुम कहाँ हो, अपनी लोकेशन बताओ, अपने सूट की लाइट को चालू करो। कुछ देर बाद मैट रियान के सूट की लाइट को देखकर उसके पास पहुंचता है और उसे अपने साथ एक रस्सी से बांध लेता है। मैट का स्पेस सूट विशेष प्रकार का था, ये एक तरह से अंतरिक्ष यान की तरह कंट्रोल किया जा सकता था, लेकिन रियान का सूट वैसा नहीं था, इसीलिए वो खुद को कंट्रोल नहीं कर पा रही थी। इसके बाद मैट रियान को लेकर अपने अंतरिक्ष यान की तरफ बढ़ता है और रियान को कहता है, अपनी घड़ी को नब्बे मिनट पर सेट कर लो, क्योंकि जिस गति से सैटेलाइट के टुकड़े घूम रहे हैं अपने ऑर्बिट का पूरा चक्कर लगाकर वापस हमारी तरफ आएंगे। ये सुनकर रियान अपनी घड़ी में टाइमर सेट कर लेती है। तभी उन्हें अपना एक साथी अंतरिक्ष में तैरता हुआ नजर आता है, जिसे देखकर मैट रियान से उसे पकड़ने के लिए कहता है। रियान बहुत मुश्किल से उसको पकड़ती है और देखती है कि वो बेचारा मर चुका है। सैटेलाइट का एक टुकड़ा उसके चेहरे में से आर पार हो गया था। ये तेज गति से उड़ रहे सैटेलाइट के टुकड़े उनके बड़े से अंतरिक्ष यान को भी तोड़ते हुए निकल रहे थे, तो ये तो केवल एक इंसान का शरीर था। इसके बाद मैट और रियान बड़ी मुश्किल से अपने अंतरिक्ष यान में वापस आते हैं, लेकिन वहां पहुंचकर वो देखते हैं कि उनके साथ काम कर रहे सभी लोग मर चुके हैं और उनके यान को भी बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। ऐसे यान के साथ पृथ्वी पर वापस लौटना मुमकिन नहीं, इसीलिए मैट ने फैसला किया कि वो लोग वहां से चौदह सौ पचास किलोमीटर दूर जाएंगे, जहां पर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है। वहां से वो अंतरिक्ष यान के साथ पृथ्वी पर वापस जा सकते हैं। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन एक तरह से अंतरिक्ष यान ही है जो हमारी पृथ्वी की परिक्रमा करता है। इसमें इतनी जगह है कि एस्ट्रोनॉट वहां रह भी सकते हैं और वहां बहुत तरह के अंतरिक्ष यान भी रखे जाते हैं। इसीलिए वो लोग अपने स्टेशन से निकलकर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की तरफ चल पड़ते हैं। लेकिन रियान की ऑक्सीजन खत्म होने वाली होती है, उसके पास केवल दो प्रतिशत ऑक्सीजन ही बची थी। इसके साथ साथ मैट के सूट का फ्यूल भी खत्म होने लगता है। वो दोनों स्टेशन पहुंचते हैं और देखते हैं कि वहां कोई नहीं है, सब लोग वहां से जा चुके थे और स्टेशन पूरा खाली था। अब हम देखते हैं कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में दो एक्सप्रेस क्राफ्ट या छोटे अंतरिक्ष यान होने चाहिए, लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक था और वो भी खराब हो चुका था। उसका पैराशूट बाहर निकल चुका था। पैराशूट के बिना पृथ्वी पर उतरना लगभग नामुमकिन है।
लगता है कि बाकी लोग जो यहाँ मौजूद थे वो उन्हीं यान की मदद से पृथ्वी पर जा चुके हैं जिन अंतरिक्ष यान को यहाँ होना चाहिए था। ये देखकर यान वापस जाने के लिए कहती है, लेकिन मैट उसे बताता है कि आगे जाकर चाइना स्पेस स्टेशन है और मेरे सूट में एक या दो थ्रस्ट कैप्सूल बचे हैं जिसकी मदद से हम वहां तक पहुंचने की कोशिश कर सकते हैं और वहां पहुंचकर जो भी अंतरिक्ष यान हमें मिलेगा उसकी मदद से हम पृथ्वी पर वापस जा सकते हैं। यहाँ मैं आपको बता दूं कि कैप्सूल एक तरह से छोटे अंतरिक्ष यान होते हैं ताकि एस्ट्रोनॉट अंतरिक्ष में कुछ दूरी उसकी मदद से पार कर सके। मैट के सूट का फ्यूल लगभग खत्म हो चुका था, इसीलिए मैट अपने सूट में बचे हुए आखिरी फ्यूल को एक बार में इस्तेमाल करता है और अपने आप को चाइनीज स्पेस स्टेशन की तरफ धकेलता है। वो दोनों एक गति से स्टेशन की ओर बढ़ते हैं और सूट में कोई कंट्रोल ना होने की वजह से स्पेस स्टेशन से टकरा जाते हैं। मैट अपने हाथ में आई किसी भी चीज से रेयान को पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन उनकी जोरदार टक्कर के कारण दोनों एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और उनके बीच बंधी हुई रस्सी भी टूट जाती है। वो दोनों स्टेशन से जुड़ी हुई किसी भी चीज को पकड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी किस्मत से रेयान का पैर उस स्टेशन के पैराशूट की रस्सी में फंस जाता है। लेकिन मैट अभी भी रुक नहीं पा रहा था। तभी रेयान के हाथ में मैट से जुड़ी हुई रस्सी लग जाती है और वो उसे पकड़ लेती है। अब दोनों एक ही रस्सी के सहारे लटके हुए थे, इसीलिए पैराशूट वाली रस्सी धीरे धीरे खुलने लगी। ये देखकर मैट को लगता है कि उसे बचाने की कोशिश में रेयान भी मुश्किल में पड़ सकती है, वो भी इस अंतरिक्ष में खो सकती है। इसीलिए मैट रेयान से उसको छोड़ने के लिए कहता है, लेकिन रेयान उसकी कोई बात नहीं सुनती और उसको खींचने में लगी रहती है। वो कहता है, तुम मुझे बचा नहीं पाओगी क्योंकि तुम भी खुद एक छोटी सी रस्सी के सहारे लटकी हुई हो, इसीलिए तुम मुझे छोड़ दो और अपनी जान बचाओ। मैट चाहता है कि रेयान अपनी जान बचाकर पृथ्वी पर वापस जाए और उनकी बहादुरी भरी कहानियां पूरी दुनिया को बताए, उनकी उपलब्धियां पूरी दुनिया में फैले, वो अपने बलिदानों और कर्मों से धरती में दफनाया जाए, उसके परिवार वाले पूरे गर्व के साथ उसका परिचय दे। ये सब सोचते हुए मैट अपने सूट की बेल्ट को खुद ही खोल देता है, क्योंकि अगर वो मर भी गया तो कम से कम रेयान तो जिंदा रहेगी। मैट जाते हुए रेयान से कहता है, तुम अपनी जान बचाओ और स्टेशन के अंदर जाओ, अंदर जाकर अंतरिक्ष यान की मदद से पृथ्वी लौट जाओ। मैट अंतरिक्ष में दूर जाते हुए रेयान को ये भी बताता है कि वो पृथ्वी पर वापस जाना चाहता है। सच कहूं तो पूरी फिल्म का ये सीन बहुत दर्दनाक था। हालांकि रेयान अभी भी हार नहीं मानती और वो मैट को बचाने के लिए स्टेशन से कुछ ऑक्सीजन लेकर मैट के कैप्सूल में डालने के बारे में सोचती है। फिर रेयान स्टेशन के अंदर आती है और अपना हेलमेट उतारती है। क्या वो फिर से अपना जीवन पा सकेगी? क्या वो मैट को बचा पाएगी? क्योंकि मैट के सूट में पूरी तरह से ऑक्सीजन खत्म हो चुकी थी। फिर रेयान ने एक रेडियो सिग्नल की मदद से मैट के साथ संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन उसका मैट के साथ कोई संपर्क नहीं हो पाया क्योंकि मैट अंतरिक्ष में कहीं दूर जा चुका है और खो गया है। इसके बाद रेयान पृथ्वी पर अपने नासा में संपर्क करने की कोशिश करती है, लेकिन उसका संपर्क वहां भी नहीं हो पाता। उसके कुछ देर बाद ही उसके अंतरिक्ष स्टेशन में एक भयानक आग लग जाती है, जिसे देखकर रेयान बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाकर एक कैप्सूल में बैठ जाती है और उस कैप्सूल को स्टेशन से बाहर ले जाना शुरू कर देती है।
लेकिन वो दुर्भाग्य से कैप्सूल का पैराशूट कोड स्टेशन में ही फंस जाता है। मानो खतरे का कोई अंत ही नहीं। कैप्सूल उसमें फंसकर वापस स्टेशन की तरफ जाने लगता है और स्टेशन से टकराने वाला ही होता है, लेकिन रेयान उसे बड़ी मुश्किल से कंट्रोल कर लेती है। उसके बाद वो कैप्सूल से बाहर आकर पैराशूट की रस्सियों को काटना शुरू कर देती है, लेकिन तभी नब्बे मिनट पूरे हो जाते हैं और वो सैटेलाइट के टुकड़े अपने ऑर्बिट का पूरा चक्कर लगाकर वापस उसकी तरफ आने लगते हैं। वो टुकड़े फिर से रेयान के कैप्सूल को नुकसान पहुंचाते हैं, लेकिन रेयान अपनी पूरी कोशिश करके पैराशूट की उन रस्सियों को पूरी तरह से काट देती है और कैप्सूल को स्टेशन से अलग कर देती है। इसके बाद रेयान उस कैप्सूल में बैठकर दूर से स्पेस स्टेशन को सैटेलाइट के टुकड़ों से तबाह होते हुए देखती है। इसके बाद वो अपने कैप्सूल को चालू करने की कोशिश करती है, लेकिन वो कैप्सूल चालू नहीं होता। बाद में उसे पता चलता है कि कैप्सूल में फ्यूल ही नहीं है। ये देखकर वो बहुत परेशान हो जाती है। वो खुद को बहुत बदनसीब मानने लगती है। दुर्भाग्य उसका पीछा ही नहीं छोड़ रहा है। वो रेडियो सिग्नल की मदद से पृथ्वी पर सभी जगहों पर संपर्क करने की कोशिश करती है। बड़ी मुश्किल से उसका संपर्क किसी जगह पर हो जाता है, लेकिन दुर्भाग्य से ये एक साधारण आदमी था, वो भी किसी और देश का। अंतरिक्ष से जुड़े लोगों से कोई संपर्क नहीं हो पाता। इतनी कोशिशों के बाद जब किसी से भी कोई संपर्क नहीं हो पाया तो रेयान ने आखिरकार हार मान ली। हालांकि उसके पास एक कैप्सूल है, लेकिन वो उसे चला नहीं सकती। इससे ज्यादा बड़ी दुख की बात क्या हो सकती है। रेयान उस अजनबी इंसान से बात करना जारी रखती है और बहुत इमोशनल हो जाती है। वो उस आदमी के साथ गाना गाती है, ये सोचकर कि शायद ये उसकी जिंदगी का आखिरी गाना है। वो इतनी कोशिशें करके अंदर से पूरी तरह टूट जाती है और निराश होकर अपने कैप्सूल का ऑक्सीजन बंद कर देती है। वो अपनी मौत को स्वीकार कर लेती है। इसके बाद वो अपनी आंखें बंद करती है। आंखें बंद करने के बाद उसे अपनी बेटी और परिवार दिखाई देता है, लेकिन कुछ समय बाद वो देखती है कि मैट वापस आ गया है और उसे जिंदा रहने के लिए मोटिवेट कर रहा है। मैट उससे कहता है, तुम्हें कोशिश जरूर करनी चाहिए, तुम्हें अपना बेस्ट ट्राई करना चाहिए और तुम कर सकती हो। तभी हमें पता चलता है कि ये सब उसका भ्रम था। दरअसल वो कैप्सूल में बिल्कुल अकेली है और मैट सच में अंतरिक्ष में कहीं खो गया है। लेकिन इस भ्रम की वजह से रेयान को थोड़ी हिम्मत मिलती है। उसके मन में एक विचार आता है। वो सोचती है कि अगर वो इस कैप्सूल को खोले, जैसे कि वो अंतरिक्ष में लैंड कर रहा हो, तो उसकी वजह से जो गति पैदा होगी उसकी मदद से वो चाइनीज स्पेस स्टेशन की तरफ जा पाएगी, क्योंकि चाइनीज स्पेस स्टेशन सिर्फ सौ किलोमीटर दूर था। ये सब सोचकर उसने ऐसा ही किया। उसने कैप्सूल का पिछला हिस्सा खोल दिया, जिसकी वजह से वो चाइनीज स्पेस स्टेशन की तरफ बढ़ने लगी। लेकिन जब वो कैप्सूल से बाहर आएगी तो उसकी गति बहुत तेज होगी। वो स्पेस स्टेशन में ना जा करके अंतरिक्ष में कहीं दूर जा सकती है। इसीलिए वो एक चाल चलती है। वो अपने पास मौजूद अग्निशामक यंत्र के साथ बाहर निकलती है। इसके स्प्रे करने से उसकी गति कम हो जाती है और वो उसकी मदद से स्प्रे करते हुए अपनी दिशा को भी कंट्रोल कर लेती है। वो धीरे धीरे चाइनीज स्पेस स्टेशन के करीब आ जाती है। बहुत मुश्किलों के बाद वो किसी तरह स्टेशन के आखिरी कोने तक पहुंच जाती है, लेकिन वो हार नहीं मानती। तभी सैटेलाइट के टुकड़े फिर से उसकी तरफ आने लगते हैं। वो इतना लंबा सफर तय करके वहां तक पहुंची है और जीत उसके सामने है। ऐसे में वो हार नहीं मान सकती, इसीलिए वो अपनी पूरी कोशिश के साथ स्टेशन के अंदर पहुंच जाती है। स्टेशन के अंदर जाकर वो एक कैप्सूल में जाती है, लेकिन कैप्सूल में जाने के बाद एक और मुसीबत उसके सामने आती है। इस कैप्सूल के सारे बटन चाइनीज भाषा में थे, जिसे वो समझ नहीं पाती, लेकिन वो बिना कुछ सोचे काफी सारे बटन्स को दबाती है और कैप्सूल चालू हो जाता है। फिर वो कैप्सूल में बैठकर पृथ्वी की ओर जाने लगती है, लेकिन पृथ्वी पर लैंडिंग आसान नहीं होगी। लैंडिंग के दौरान कैप्सूल की गति बहुत तेज होने के कारण इसमें बहुत गर्मी पैदा होगी। दूसरी ओर सैटेलाइट के टुकड़े भी इसकी गति और तेज कर सकते हैं और अगर गलती से कोई टुकड़ा इस कैप्सूल से टकरा गया तो ब्लास्ट भी हो सकता है। लेकिन इन सब खतरों के बावजूद रेयान उस कैप्सूल में बैठकर पृथ्वी तक पहुंच जाती है, जहां उसका परिवार और नासा की पूरी टीम उसका इंतजार कर रहे होते हैं। उसके पास सबको बताने के लिए बलिदान और रोमांच से भरी कहानियां हैं। इस मिशन में रेयान को फायदा भी हुआ और नुकसान भी। उसने अपने कमांडर मैट जैसे एक अच्छे इंसान को खो दिया और कभी हार न मानने की दृढ़ इच्छा शक्ति पा ली, जिससे वो भविष्य में मोटिवेटेड रहेगी और बाकी सभी अंतरिक्ष यात्रियों के लिए भी मोटिवेशन बनेगी। फिर आखिरकार रेयान पृथ्वी पर उतर जाती है और उसे लगता है कि संसार की सारी रोशनी और हवा उसके लिए जीत का गाना गा रही है। वो भगवान को thank you बोलती है और जमीन पकड़कर राहत की सांस लेती है। उसे आज ये समझ आ गया था कि इंसानों की जिंदगी में Gravity कितनी जरूरी है और यही चीज इस फिल्म में दिखाई गई है, इसीलिए इस फिल्म का नाम भी Gravity रखा गया। इंसानी जीवन के लिए सबसे बढ़िया जगह हमारी पृथ्वी ही है। पृथ्वी के बाहर की जगह बिल्कुल भी सामान्य नहीं है। ऐसे हजारों एस्ट्रोनॉट अपनी जान जोखिम में डालकर काम कर रहे हैं। आज हमारे पास जो आधुनिक उन्नत संचार प्रणाली है, उसके पीछे इन्हीं लोगों का हाथ है। हमें ये सुविधा बहुत सारे बलिदानों और कहानियों से प्राप्त हुई है। इन अंतरिक्ष यात्रियों को सलाम और हमें इन सब पर गर्व है।